Hello students, welcome to the Info Capsule. Info capsule के YouTube चैनल में आपका स्वागत है। मेरा नाम प्रियंका है और मैं आपको reasoning पढ़ाती हूँ। आप reasoning की बात करें तो हमारे एनटीपीसी के एग्ज़ाम में reasoning सेक्शन भी आता है। कई सारे स्टूडेंट्स ऐसे होंगे जो reasoning तरीके reasoning पढ़ना चाह रहे होंगे बेसिक से, तो वो हमारे Youtube चैनल पे जाकर Info Capsule सर्च करिए और Info Capsule सर्च करके आप मेरे नाम डालिए उसमें प्रियंका, उसमें मेरी सारी वीडियोस दी हुई हैं। अब मेरे वीडियोस देखने में और बाकी के जो वीडियोस हैं उनको देखने में क्या फ़र्क है। अब जो बाकी कोचिंग होती हैं वो क्या करती हैं, वो बेसिक से नहीं पढ़ाती हैं, जबकि मेरे वीडियोस में जितने भी चैप्टर मैंने पढ़ाए हैं वो सारे के सारे बेसिक से <coughs> सॉरी सारे के सारे बेसिक से पढ़ाए गए हैं। चाहे आप सीरीज़ की बात कर लीजिए, चाहे आप सिलॉक्स की बात कर लीजिए, पजल्स की बात कर लीजिए, कोडिंग डिकोडिंग की बात कर लीजिए, सारे चैप्टर्स मैंने बेसिक से पढ़ाए हैं। अब हमने सारे चैप्टर्स को कवर कर लिया है। अब क्योंकि एग्जाम में हमारे पास हार्डली ज़्यादा टाइम नहीं बचा, एक हफ्ता बाकी है, तो अब हम previous year paper को सॉल्व करेंगे। आज हम previous year paper सॉल्व करने वाले हैं। RRB एनटीपीसी का 2016 का पेपर है। देखते हैं 2016 में किस तरह के क्वेश्चन आए थे। Previous year paper को सॉल्व करने का फ़ायदा हमें ये होता है कि हमें पता लग जाता है कि जो एग्ज़ाम होने वाला है उससे पहले जो उसी पोस्ट का एग्ज़ाम हुआ है उसमें किस तरह के क्वेश्चन आए थे। ठीक, तो अगर कुछ तरह के क्वेश्चन आए हैं कैसे पता करा जाए तो आप previous year paper देखिए। मैंने दो हज़ार सोलह का previous year paper उठाया है, तो अब देखते हैं 2016 के previous year paper में किस तरह के क्वेश्चन आए थे। बात करते हैं अपने क्वेश्चन की। देखिए, a college council is auditing students for a cultural festival. They must satisfy the following criteria. एक कॉलेज काउंसिल एक सांस्कृतिक उत्सव के लिए छात्रों का ऑडिशन ले रही है, उन्हें निम्नलिखित मानदंडों को पूरा करना है। ये हमारा एलिजिबिलिटी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया का क्वेश्चन है। इन क्वेश्चंस में क्या होता है, जैसे अगर आप आपकी बात की जाए, आप एक स्टूडेंट हो, आप किसी भी कॉलेज में एडमिशन के लिए अप्लाई कर रहे हो। हाँ, सपोज बात करें आपने बीएससी में किसी भी यूनिवर्सिटी में बीएससी के लिए अप्लाई किया कि आप बीएससी करना चाह रहे हो तो बीएससी फर्स्ट ईयर के लिए अप्लाई किया। तो अप्लाई करने के लिए क्या क्या चीज़ें होनी चाहिए, जो कॉलेज होता है, आप जिस यूनिवर्सिटी में जिस कॉलेज में आप दाखिला लेना चाह रहे हो उसका कुछ एलिजिबल क्राइटेरिया होता है कि जैसे आपका ट्वेल्थ पास होना चाहिए, क्योंकि ट्वेल्थ के बाद ही बीएससी होता है। ट्वेल्थ के पास होने पर आपके कई सारे कॉलेजेस होते हैं जो परसेंटेज क्राइटेरिया नहीं लगाते। कुछ कॉलेज होते हैं जो परसेंटेज की बाउंडेशन लगा देते हैं कि आपके ट्वेल्थ में इतने परसेंट हो तभी आप अप्लाई कर सकते हो।
ठीक, फिर कुछ कॉलेज ऐसे होते हैं जो बोलते हैं कि आपने ये किया कि आपकी एज इतनी होनी चाहिए, तो ये एज होनी चाहिए, इतने कोई गैप नहीं होना चाहिए ईयर का, ये सब चीज़ें करके दिए होते हैं। तो उसी तरह से इसमें क्वेश्चन में बोला गया है। तो अगर आप जैसे स्टूडेंट एज अ स्टूडेंट किसी कॉलेज में एडमिशन के लिए अप्लाई करते हो तो अगर आप सारे के सारे जो उनका एलिजिबल क्राइटेरिया होता है उसको फॉलो करते हो तो आपका एडमिशन हो जाता है, अगर नहीं करते हो तो नहीं होता है। तो उसी तरह के क्वेश्चन हमारे एलिजिबल क्राइटेरिया में आते हैं। अब ज़रूरी नहीं वो कॉलेज एडमिशन की बात हो, वो और किसी भी क्वेश्चन आ सकते हैं, जैसे आपने किसी जॉब के लिए अप्लाई किया हो इस चीज़ के लिए हो सकता है, या फिर और किसी चीज़ों के लिए भी हो सकता है। क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन में दिया है कि एक कॉलेज है वो एक कल्चरल फेस्टिवल करवाना चाह रही है, सांस्कृतिक उत्सव करवाना चाह रही है, उसमें वो जो उसके स्कूल के कॉलेज के छात्र हैं उनका एडमिशन लेना चाह रही है, मतलब वो कल्चरल फेस्टिवल में कौन कौन से स्टूडेंट पार्ट ले सकते हैं उसके लिए उसने कुछ क्राइटेरिया बनाया हुआ है। अब क्या, क्या क्राइटेरिया है हमारा, student must know at least one dance form, student को कम से कम एक डांस फॉर्म पता होना चाहिए। तो हम अपनी फर्स्ट कंडीशन लिख लेंगे। फर्स्ट कंडीशन है हमारी डांस फॉर्म, ठीक है, ये हो गई हमारी फर्स्ट कंडीशन। अब सेकंड कंडीशन हम देखते हैं कि student must know how to play at least one musical instrument. Student जो है उसको कम से कम एक संगीत वाद्य यंत्र बना बजाना आना चाहिए। क्या होगा, तो हम ये कंडीशन लिख दें, play at least one musical instrument. ठीक, ये हमारी हो गई सेकंड कंडीशन। पहली थी कि उसको एक डांस का फॉर्म पता होना चाहिए, सेकंड थी वो कम से कम एक वाद्य यंत्र बना बजाना आना चाहिए उसको। फिर तीसरी हमें कंडीशन दी हुई है, student must have good acting skill, उसको अच्छा अभिनय करना भी आना चाहिए। तो थर्ड कंडीशन हमारी हो गई एक्टिंग स्किल की। ठीक, ये हो गई हमारी सारी। अब क्वेश्चन देखते हैं दिया, which one of the following will be the counselling definitely select, इनमें से कौन निश्चित रूप से चयन होगा। अब ए ऑप्शन दिया है और भी कुछ ऑप्शन दिए, तो हमें बताना है कि कौन इसमें से सेलेक्ट होगा। अगर हम एक ही बात करें, Z is Bharatanatyam dancer, Z जो है वो भरतनाट्यम डांसर है, तो यानी डांस फॉर्म वाला वो फॉलो कर रहा है। ठीक, फिर आगे दिया अब वायलिनिस्ट, एक वायलिन वादक है, यानी वो एक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट भी बना लेता है, यानी ये वाली कंडीशन भी फॉलो कर रहा है, लेकिन but does not have any acting skill, लेकिन उसको किसी भी तरह की एक्टिंग स्किल उसको नहीं आती, कोई भी तरह का अभिनय नहीं आता। तो अगर नहीं आता है तो ये जो हमारी कंडीशन होगी वो रॉन्ग हो जाएगी, यानी फर्स्ट और सेकंड कंडीशन तो वो फॉलो कर रहा है जेड, लेकिन थर्ड कंडीशन वो फॉलो नहीं कर रहा है, तो इसका मतलब उसका उस सांस्कृतिक उत्सव के लिए सिलेक्शन नहीं होगा। क्यों? क्योंकि सांस्कृतिक उत्सव में सिलेक्शन के लिए उसको तीनों के तीनों कंडीशन फॉलो करना ज़रूरी होता है। अब अगर हम, ये हो गया हमारा फर्स्ट ऑप्शन, तो हमने देखा फर्स्ट ऑप्शन हमारा फॉलो नहीं कर रहा है। आप सेकेंड ऑप्शन की बात करें, पी प्लेस फुटबॉल, पी फुटबॉल खेलता है, गिटार खेलता है, has acted in road show and is a, देखिए पी फुटबॉल खेलता है और गिटार बजाता है, गिटार बजाता है यानी एक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट चलाता है, और रोड शो में काम करता है और क्लासिकल डांसर है। रोड शो में काम करता है तो उसके लिए एक्टिंग आना ज़रूरी है, तो वो ये भी करता है, और एक क्लासिकल डांसर भी है, तो यानी उसको डांस फॉर्म भी आता है। तो ये हम क्या देख रहे हैं कि ये जो हमारी सेकंड कंडीशन है, सेकंड वाला ऑप्शन है, पी पी सारी कंडीशन हमारी फॉलो कर रहा है, तो यानी बी हमारा आंसर हो जाएगा। बाकी के ऑप्शंस भी चेक करते देखते हैं आगे और कोई ऑप्शंस है कि नहीं। J is a contemporary dance dancer, J एक डांसर है कॉन्टेम्प्रेरी, तो यानी फर्स्ट वाली कंडीशन फॉलो कर रहा है। एक एक्टर है, एक्टर है यानी एक्टिंग स्किल को आती। फिर बोला है कि वो फ्लूट बच सीखने की योजना बना रहा है, यानी बांसुरी सीखने की योजना बना रहा है। तो क्या है, इसमें कहा गया कि उसको म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट आना ज़रूरी है, जबकि इसमें कहा गया है कि उसको आता रही है लेकिन वो सीखने की योजना बना रहा है कि मैं ये चीज़ सीख लूँ। तो इस वजह से क्या हो रहा है, इसमें फर्स्ट कंडीशन हमारी फॉलो हो रही है, थर्ड फॉलो हो रही है, लेकिन सेकंड कंडीशन फॉलो नहीं हो रही है, तो इस बेस पे ये हमारा आंसर रॉन्ग हो जाएगा ऑप्शन। अब थर्ड की बात करें तो यह है ए प्ले सितार, ए सितार बजाता है, यानी हमारी जो म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट वाली है वो उसको फॉलो करता है। Is a hip hop dancer, वो उसका डांस फॉर्म भी दे दिया है कि वो हिप हॉप डांस करता है। फिर बोला है and does not have any acting skill, उसकी कोई एक्टिंग स्किल नहीं है, यानी उसका डांस फॉर्म दिया हुआ है, एक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट भी बजाता है लेकिन उसको एक्टिंग स्किल नहीं आती। अब क्योंकि एलिजिबल क्राइटेरिया के क्वेश्चन में हमको सारी कंडीशन फॉलो करना ज़रूरी होता है, अब क्योंकि यहाँ पे सारी कंडीशन नहीं दी हुई है तो इस वजह से ये जो हमारा क्वेश्चन है, ये वाला ऑप्शन है, वो हमारा रॉन्ग हो जाएगा। तो हमने क्या देखा कि जो हमारे ऑप्शंस दिए थे, चाहे ए हो, बी हो, सी हो, डी हो, उसमें बी ऑप्शन को छोड़ के कोई भी ऑप्शन ऐसा नहीं मिला जो तीनों ऑप्शंस को, तीनों हमारी एलिजिबल क्राइटेरिया को, तीनों कंडीशंस को फॉलो कर रहा है। तो इस वजह से इस क्वेश्चन का आंसर हमारा ऑप्शन नंबर टू हो जाएगा। अब बात करते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की। If research is coded at, कुछ कंडीशन दी हुई है, and then square is coded at. अब ये हमें कोडिंग डिकोडिंग का क्वेश्चन दिया हुआ है, तो इसमें हमें कहा है रिसर्च का कोड दिया हुआ है। क्या दिया हुआ है, अगर रिसर्च की बात करें इसका कोड है हमारा dollar hashtag exclamatory then hashtag percentage dollar फिर एंड और एट द रेट। अब हमें बताना है स्केयर का कोड एस सी ए आर। अब एस है हमारा यहाँ पे थर्ड पोजीशन पे। हमने बताया था जब हम कोडिंग डिकोडिंग के क्वेश्चन सॉल्व करते हैं तो कोडिंग डिकोडिंग के क्वेश्चन हमारे सॉल्व करने पर जब हमें ये सिंबल बेस दिया होता है तो हम नंबरिंग के हिसाब से लेते हैं। जैसे फर्स्ट नंबर पे आर है तो आर का कोड हमारा डॉलर हो जाएगा, ई का कोड हमारा हैशटैग हो जाएगा, एस का कोड ये साइन हो जाएगा, ई का भी हैशटैग इसी तरह से आ गई। तो ऐसे ही हम कोड लेते हैं। तो अगर हम यहाँ पे एस का कोड फाइंड करें तो एस हमारा यहाँ पे थर्ड पोजीशन पे है और थर्ड पोजीशन पे हमें क्या दिया हुआ है, ये एक्सक्लेमेटरी साइन। उसके बाद सी का कोड देखिए, सी हमारा लास्ट से सेकंड पोजीशन पे, तो लास्ट से सेकंड पोजीशन पे हमारा कोड आ रहा है ये, ठीक। फिर ए की बात करें, ए हमारा यहाँ पे फिफ्थ पोजीशन पे है तो फिफ्थ पोजीशन पे one two three four five, हाँ फाइव पोजीशन पे है। फाइव पोजीशन पे हमें दिया हुआ है one two three four five, यहाँ परसेंटेज तो यहाँ आ जाएगा परसेंटेज। आर हमारा फर्स्ट पोजीशन पे दिया हुआ है, फर्स्ट पोजीशन का हमारा कोड है डॉलर, यहाँ आ जाएगा डॉलर। फिर ई हमारा सेकंड पोजीशन पे हैशटैग, तो ये आ गया हमारा हैशटैग। तो हमारा स्केयर का कोड क्या आ गया, exclamatory sign and percentage dollar और हैशटैग। तो exclamatory sign hash percentage dollar और हैशटैग। तो ऑप्शन नंबर ए जो था वो हमारा ऐसा ऑप्शन है जो हमारे दिए हुए जो भी हमारा यहाँ पे कोड आ रहा है उसको फॉलो कर रहा है, यानी इस बेस बेस क्वेश्चन का आंसर हमारा ऑप्शन नंबर वन हो जाएगा। तो ये हमने देखा कि कौन से क्वेश्चन हमारे previous year paper के क्वेश्चन में आए थे। ये सारे चैप्टर्स मैंने पढ़ाए हुए। अगर आपको कोई भी कंफ्यूजन हो तो आप मेरे वीडियोस देख सकते हो, उसमें मैंने बेसिक से सारी चीज़ें पढ़ाई हुई है। तो अब बात करते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है study the following information carefully to answer the question given below. निम्नलिखित नीचे दिए गए प्रश्न का उत्तर देने के लिए निम्नलिखित जानकारी का ध्यानपूर्वक अध्ययन करें। अब the likes and profession of five friends Rosie, Mary, Lily, Andy and Daisy are given. Consider the following information and answer question based on it. पांच दोस्त दिए हुए हैं, कौन कौन? Rosie, Mary, Lily, Andy and Daisy. इनकी पसंद और प्रोफेशन दिए हुए हैं। अब इसके आधार पर हमें कुछ इन्फॉर्मेशन दी हुई है, इस इंफॉर्मेशन को हमें देखना है कि उस इंफॉर्मेशन के अकॉर्डिंग हमारा क्या आंसर आएगा, यानी जो हमें पांच पर्सन दिए हैं वो कौन कौन सा उनका प्रोफेशन है और वो क्या चीज़ पसंद करते हैं। अगर इंफॉर्मेशन की बात करें तो इंफॉर्मेशन क्या है हमारे पास, रोजी लाइक येलो। अब देखिए हमारे पास पांच पर्सन दिए हुए थे, हमने जब इसको सॉल्व करना बताया था तो बोला था आप टेबल बना लीजिए। तो पहले हम रोजी लिख लेते हैं, रोजी, फिर मैरी, then लिली, फिर एंडी, देन डेजी, ठीक है। अब बोला है रोजी को येलो पसंद है। अब यहाँ पे हम जो टेबल बना रहे हैं, एक हम करते हैं लाइक्स की और दूसरी हमारी प्रोफेशन की, ठीक। आ गया है रोजी को येलो पसंद है, क्या पसंद करती है, यहाँ पे हमारा येलो आ गया, और वो एक स्टूडेंट है तो यहाँ पे हमारा आ गया स्टूडेंट, ठीक। फिर दिया हुआ है जो लाइब्रेरियन है उसको ग्रीन पसंद है, तो अभी हमें ये नहीं पता कि लाइब्रेरियन कौन है, तो हम यहाँ पे अलग से ही कंडीशन लिख लेते हैं कि लाइब्रेरियन को कौन पसंद है, ग्रीन। फिर दिया है Mary and Andy like purple and blue respectively and neither is them is a teacher. Mary को पर्पल पसंद है और एंडी को ब्लू, तो मैरी का यहाँ पे आ गया हमारा पर्पल और एंडी का ब्लू, और इनमें से कोई भी टीचर नहीं है, ठीक है। फिर दिया हुआ है Lily likes brown and the inspector like blue. जो लिली है उसको ब्राउन पसंद है, लिली को ब्राउन पसंद है, और बोला है जो इंस्पेक्टर है, सॉरी इंस्पेक्टर को जो ब्लू पसंद है, तो ब्लू हमारा एंडी को पसंद है, यानी हमारी जो एंडी है वो क्या आ गई, इंस्पेक्टर, ठीक। अब देखिए हमारे पास ये चार पर चार लोगों का पता लग गया कि चार लोग कौन कौन से कलर पसंद करते हैं। अब हमारे पास ये जो कंडीशन थी कि जो ग्रीन पसंद करता है वो लाइब्रेरियन है, यानी ग्रीन केवल डेजी के लिए बचा, तो ये ग्रीन आ गया, तो ये क्या हो गई, लाइब्रेरियन, ठीक। तो डेजी हमारी आ गई ग्रीन और लाइब्रेरियन। अब ये हमारी टीचर नहीं है मैरी, तो हमारे पास कंडीशन यहाँ पे केवल लिली की बची, तो लिली हमारी आ गई टीचर, ठीक, ये आ गई। अब एक चीज देखिए, अब दिया है one of the five is a principal, इन पांचों में से कोई एक प्रिंसिपल है। तो अगर हमको चार लोगों का प्रोफेशन पता लग गया है कि कोई स्टूडेंट है, टीचर है, इंस्पेक्टर है, लाइब्रेरियन है, तो एक पर्सन का नहीं बचा, तो एक बचा है प्रिंसिपल, यानी मैरी हमारी हो जाएगी प्रिंसिपल, ठीक। अब ये हमारा पूरा सॉल्व हो गया जो हमें इन्फॉर्मेशन दी गई थी। मैंने इसको सॉल्व करना हमेशा बताया, जब भी आप इसको सॉल्व करें टेबल बना के सॉल्व करें। टेबल बना के सॉल्व करने में इजी रहता है, रॉन्ग नहीं होता है, कंडीशंस मिस आउट नहीं होती हैं। तो हमने टेबल बना के सॉल्व किया। अब हम इस बेस पे क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन क्या है हमारा, which colour does the teacher like. Teacher कौन सा कलर पसंद करती है। अब टीचर हमारी है लिली, तो वो पसंद करती है ब्राउन कलर, तो यानी इस बेस पे इस क्वेश्चन का आंसर हमारा ऑप्शन नंबर टू ब्राउन हो जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, नेक्स्ट क्वेश्चन है who is a principal. Principal कौन है? तो प्रिंसिपल हमारी कौन है टेबल के अकॉर्डिंग, मैरी है, तो Mary is a principal, then option number three जो है इसका आंसर हो जाएगा मैरी, क्योंकि मैरी हमारी प्रिंसिपल है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, Which among the following is the wrong pair, इनमें से कौन सा गलत जोड़ा है। अब एनडी क्या है, इंस्पेक्टर, एनडी इंस्पेक्टर है, ये सही चीज़ है। फिर दिया हुआ है जो पर्पल पसंद करता है वो प्रिंसिपल है, जो प्रिंसिपल है वो पर्पल पसंद करता है, ये सही दिया हुआ है। फिर डेजी का दिया हुआ है ग्रीन, तो डेजी हमारी ग्रीन वाला है। और रोजी को दिया हुआ है टीचर, तो रोजी हमारी टीचर नहीं है, रोजी हमारी स्टूडेंट। तो हम क्या देख रहे हैं इस बेस पे कि हमारा जो ऑप्शन नंबर फोर है उसको छोड़कर हमारे जितने भी ऑप्शन दिए हैं वो करेक्ट कॉम्बिनेशन दिया हुआ है टेबल के अकॉर्डिंग। तो इस बेस पे इस क्वेश्चन का आंसर हमारा ऑप्शन नंबर फोर हो जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो अब बात करते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है statement followed by some conclusion are given below. कुछ स्टेटमेंट दिए हैं, उसके बाद हमें कुछ कंक्लूजन्स दिए हुए हैं। अब स्टेटमेंट क्या है, X is seven metre tall, Y is half as high and Z is three times the height of X. X जो है वो सात मीटर लंबा है और Y जो है वो क्या है, Z की आ, X की हाइट का क्या है, आधा है, और Z जो है X की हाइट का तीन गुना है। फिर दिया हुआ है P is taller than Z but shorter than A and B. P जो है Z से लंबा है लेकिन A और B से छोटा है। अब अगर हम फर्स्ट वाले कंक्लूजन की बात करें, X हमारा सात मीटर लंबा है। फिर दिया है Y is half as the height and Z is three times of height of X। अब Z जो है वो X की हाइट का तीन गुना है। अब जो Z हो जाएगा, हमारी X की हाइट दी हुई है सेवन, तो इसका तीन गुना क्या हुआ, ट्वेंटी वन मीटर। ठीक, फिर दिया हुआ है कि y is half as high, y जो है x की हाइट का हाफ है, तो y की हाइट हमारी क्या आ गई, थ्री पॉइंट फाइव मीटर। क्यों? क्योंकि x की हाइट हमारे सेवन मीटर दी हुई थी, ये थ्री पॉइंट फाइव मीटर होगा। फिर बोला है P is taller than Z but shorter than A and B. P जो है Z से बड़ा है, P is short taller than Z but shorter than A and B, लेकिन A और B से छोटा है। अब इस बेस पे हमको कंक्लूजन दिए हुए, कंक्लूजन क्या दिया हुआ है, B is tallest of all, B सबसे लंबा है। अगर हम ये देखें कि Z की हमारी जो हाइट है वो 21 मीटर है, ठीक, तो Z हमारा 21 मीटर है, लेकिन P हमारा Z से बड़ा है और Z से बड़ा A या B है। तो इसमें दिया है कि A या B बड़ा है, या तो A बड़ा है या तो B बड़ा है, मतलब बड़े A भी है और B भी है। लेकिन हम A और B के बीच अगर कंक्लूजन निकालें कि A बड़ा है कि B बड़ा है, तो हम नहीं फाइंड कर रहे हैं कि A सबसे बड़ा है कि B सबसे बड़ा है। ये चीज हमें दी हुई है इसमें कि A और B जो है वो P से बड़े हैं, लेकिन A और B एक दूसरे से बड़े हैं, कौन बड़ा है A और B में से, लेकिन कौन छोटा है ये हमें नहीं पता है। तो इस वजह से फर्स्ट वाला जो कंक्लूजन है वो हमारा रॉन्ग हो जाएगा। अब सेकेंड कंक्लूजन की बात करें, एक्स, वाई और जेड की औसत आयु ऊंचाई 10 मीटर से कम है। एक्स, वाई और जेड की औसत ऊंचाई 10 मीटर से कम है। तो अगर एक्स, वाई, जेड इन तीनों की अगर हम हाइट की बात करें, इनके औसत निकालो, औसत मतलब seven plus twenty one plus three, तो ट्वेंटी वन प्लस सेवन कितना हुआ, ट्वेंटी एट प्लस थ्री कितना आया, थर्टी वन। तो थर्टी वन का अगर औसत निकालेंगे तो डिवाइडेड बाई थ्री हो जाएगा, तो कितना आया, टेन पॉइंट थ्री समथिंग आएगा। और बोला है कि ये दस मीटर से कम है, यानी ये वाला कंक्लूजन भी हमारा रॉन्ग आएगा। तो इस बेस पे इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, ऑप्शंस की बात करें तो इस क्वेश्चन का आंसर हमारा ऑप्शन नंबर डी जाएगा कि दी हुए स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग ना तो हमारा ऑप्शन नंबर वन सही जा रहा है कंक्लूजन, ना ही हमारा कंक्लूजन नंबर टू सही जा रहा है। तो यानी इस बेस पे इस क्वेश्चन का आंसर हमारा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। तो अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, how many people who travel by train also travel by car और बस बट नॉट साइकिल। कितने लोग हैं जो किससे ट्रैवल करते हैं, ट्रेन से ट्रैवल करते हैं, लेकिन ट्रेन से ट्रैवल करते हैं, कार से ट्रैवल करते हैं और बस से ट्रैवल करते हैं, लेकिन साइकिल से नहीं करते हैं। अब हमें कुछ कंडीशंस दी होंगी, हमें किस किस का पता लगाना है, ट्रेन का, कार का और बस का, लेकिन साइकिल से नहीं करते हैं। ठीक, तो ये हमें दिया हुआ है डायग्राम, ये हमारा क्वेश्चन है वेन डायग्राम का, इस बेस पे हमें देखना है। अब देखिए ये वाला जो हमारा सर्किल है, ट्रायंगल जो है वो हमारा कार को डिनोट कर रहा है, ये हमारा कार को डिनोट कर रहा है। फिर बोला है बस, बस को हमारा रेक्टेंगल ये वाला डिनोट कर रहा है, तो हमारा ये बस हो जाएगा। फिर ये जो हमारा सर्किल है ये हमारा ट्रेन को डिनोट कर रहा है, यानी ये जो हमारा पूरा पोर्शन है ये हमारा ट्रेन को डिनोट करेगा। और ये जो हमारा इसके एजेस थोड़े राउंड में है ये हमारा साइकिल को डिनोट कर रहा है, तो यानी ये जो हमारा ये फिगर है ये हमारा साइकिल को डिनोट करेगा। अब हमें पता करना है कि ऐसे कितने लोग हैं जो बस, कार और ट्रेन से ट्रेवल करते हैं लेकिन साइकिल से नहीं करते। अब अगर हम इस डायग्राम में देखें तो इस डायग्राम में बस, कार और ट्रेन, तो देखिए दस पर्सन ऐसे हो रहे हैं, दस है यहाँ पे जो हमारे ट्रायंगल में भी आ रहे हैं, सर्किल में भी आ रहे हैं और रेक्टेंगल में भी आ रहे हैं, यानी टोटल दस पर्सन ऐसे आ रहे हैं जो इससे ट्रैवल करते हैं लेकिन साइकिल से नहीं करते। अगर इसी चीज में अगर कोई पूछे कि फिफ्टी क्यों नहीं आ रहा है, तो देखिए फिफ्टी हमारा जो आ रहा है वो हमारा बस से ट्रैवल कर रहा है, ट्रेन से ट्रैवल कर रहा है, लेकिन जो हमारा ट्रायंगल डिनोट कर रहा है कार को, कार से ट्रैवल नहीं कर रहा है। तो हम क्या देख रहे हैं, केवल टेन परसेंट हमारे ऐसे हैं जो हमारे ट्रेन, कार, बस से ट्रैवल कर रहे हैं लेकिन साइकिल से ट्रैवल नहीं कर रहे हैं। एक बार और भी चीजें देखें, और कौन कौन ऐसा है जो इसमें आ रहा है, तो और कुछ नहीं आ रहा है, यानी कि टोटल टेन परसेंट हमारे ऐसे आएंगे जो हमारे ट्रेन, कार और बस से ट्रैवल करेंगे। तो क्यों? क्योंकि यहाँ पे टेन हमारा ऐसा है जो हमारा ट्रेन में भी आ रहा है, कार में भी आ रहा है और बस में भी आ रहा है। तो इस क्वेश्चन का आंसर हमारा टेन हो जाएगा कि टोटल टेन परसेंट ऐसे हैं जो ट्रेन कार बस से ट्रैवल कर रहे हैं। तो इस तरह से हमने देखा कि हमारे RRB एनटीपीसी के जो क्वेश्चन थे प्रीवियस ईयर में किस तरह से आए थे, सारे चैप्टर्स में पढ़ाए हुए हैं, आप जितना प्रैक्टिस करोगे उतना जल्दी सॉल्व कर लेंगे। अब देखिए इसमें कोई क्वेश्चन बहुत ज़्यादा टफ नहीं दिया हुआ, अगर आपने प्रैक्टिस की हुई है तो आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। अब क्योंकि हमारे पास एक हफ्ते से ज़्यादा टाइम नहीं बचा है अपने एग्जाम की प्रिपरेशन का, तो जितना ज़्यादा प्रीवियस पेपर सॉल्व कर सकते हो, जितना मॉक पेपर सॉल्व कर सकते हो, उतने सारे सॉल्व करिए, आपकी प्रैक्टिस ही बढ़ेगी उससे।